Hello friends, Amrish and Jaya Patel नई भोजन प्रथा से हमारी रेसिपी सीरीज़ चल रही है। आज हम आपको बताएंगे एलोवेरा juice. एलोवेरा यानी कुंवार पाठू, हिरत कुमारी, सब लोग जानते हैं, इसके बारे में कुछ ज़्यादा बताने की ज़रूरत नहीं है। बहुत हेल्दी है और आप इसको गमले में उगा सकते हैं। आपको एक रिक्वेस्ट है, आप बाहर से जो मिलता है एलोवेरा juice वो मत यूज़ करना, क्योंकि उसमें प्रिजर्वेटिव होता है तो उसका जो बेनिफिट होता है वैसे भी ख़त्म हो जाता है। इसके बजाय आप आपके गमले में ऐसे एलोवेरा यूज़ कर सकते हो। एलोवेरा में खाली ध्यान वो रखना है कि जो प्रेग्नेंट लेडी है वो उसका यूज़ न करे और 12 साल के नीचे के जो बच्चे हैं वो उसका यूज़ न करे तो अच्छा रहेगा। ऐसा उसका लीफ जो है आप देख सकते हो, इसमें बहुत सारी वैरायटी आती है। उसको आपको गमले में से काट लेना है और उसको ऐसे यहाँ से काट लेना है, ये बॉटम जो है वहाँ से काट के उसको आपको आधे घंटे ऐसे रखना है। उसमें से लिक्विड
येलो कलर का
येलो कलर का धीरे धीरे निकल जाएगा। वो लिक्विड शरीर के लिए अच्छा नहीं है। वो એ જે લિક્વિડ ખરું ખાસ રસ એ જરાવી દેવાનો અડધો કલાક, કારણ કે એ લિક્વિડ બહુ સારું નથી, એ લિક્વિડ નુકસાન કરતા છે, એટલે અડધો કલાક એને બહાર રાખવાનું. वो लिक्विड निकाल के बाद में उसको साइड में से ऐसे देख सकते हो आप, उसको ऐसे कट कर लेना है और उसका जेल वो अलग-अलग तरीके से निकाल सकते हो आप, उसके भी अलग-अलग वीडियो है यूट्यूब पे, आप देख सकते हो।
साइड के काम।
वो ऐसे ये देखो हमने जेल निकाला हुआ है, ये जेल उसका आपको निकाल देना है। ये आप उसको फ्रिज में रख सकते हो, मिक्सर में ब्लेंड करके वो 2-3 वीक रहता है। इसको देखो ऐसे निकाल सकते हो, इसमें कट कर लेना है और ऐसे देखो ये कितना बढ़िया पल्प निकल जाता है। बस ऐसे उसको यूज़ कर सकते हो आप। ये हमने किया है। इसको आप सिर्फ मिक्सी में ब्लेंड करके आप एक बॉटल में रख सकते हो और बारी-बारी उसका उपयोग कर सकते हो। आप आज हम आपको बताने जाने जाने वाले हैं वो है एलोवेरा एंड Pomegranate, अनारदाने का ज्यूस। ये बहुत अच्छा रहता है, टेस्टी रहता है, आपको बहुत इजी है वैसे तो। ये जेल लेना है, एलोवेरा जेल, और अनार के दाने लेने हैं।
उसको हमारी जो रेगुलर मिक्सी में ब्लेंड कर देना है, ज्यूस बना देना है उसका, और बाद में उसको इससे छान लेना है। जो अपना नेट यूज़ करते हैं हम, ये नेट से हमें छान लेना है। और बाद में आप उसमें ये है हमारा संचर यानी Black Salt, ये है हमारा चाट मसाला, आप चाट मसाला और आइस क्यूब डाल के इतना बढ़िया, आप देखो कितना अच्छा लगता है। ये आप पुदीना अंदर डाल दो तो बहुत अच्छा रहेगा। આની અંદર તમારે દાડમના દાણા, એલોવેરા જેલ, સંચર, ચાટ મસાલો, આઈસ ક્યુબ અને ફુદીના નાખીને જ્યુસ બનાવો, એટલો ટેસ્ટી જ્યુસ બનશે. અઠવાડિયામાં એકાદ બે વાર પીતા રહેજો તો તમને લાગશે. जया हमें लगातार हेल्प कर रही है लॉकडाउन में, और ये आप
इतना मीठा और चटपटा ज्यूस बना है ये।
ये सही में हेल्थ जो आप बाहर से पैकेज लाते हो मत लाओ, पैक वाला जूस कोई काम का नहीं है, वो सिर्फ आप पैसे बिगाड़ रहे हो। इसमें थोड़ा दस मिनट ज़्यादा लगेगा।
प्रिजर्वेटिव होता है इसमें, प्रिजर्वेटिव।
प्रिजर्वेटिव रहते हैं, दूसरे बहुत सारे केमिकल्स आपको अच्छा लगे उसके लिए लगाते हैं। इसके बजाय इसमें ज़्यादा टाइम लग, नहीं लगता है।
एलोवेरा में भी एक कड़वा वाला भी होता है और एक मीठा वाला होता है। तो पहली बार यूज़ करो तब चख लेना कि ये मीठा है कि नहीं।
आप कहीं से भी बाहर भी उसका पचास से डेढ़ सौ रुपये में उसका पौधा मिल जाता है, वो आप डाल सकते हो आपके गमले में, तो पंद्रह बीस दिन में वह शेप लेने लगता है। बहुत आसान तरीका है, बहुत सस्ते में आप ये सब कर सकते हो। फ्रेश अल्टीमेटली अपने को जो भी बॉडी में जाता है वो सही जाना चाहिए। हमारा व्हाट्सएप पे लगातार सब वीडियो चल रहे हैं, आप शेयर भी कर सकते हो। मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें और व्हाट्सएप, फेसबुक और टेलीग्राम पे उसका जो रेसिपी, रिटर्न रेसिपी है वो मैंने लिखा हुआ है। उसके लिए nine eight seven double nine two six double two zero पे आप मेरा कांटेक्ट कर सकते हैं। Thank you, thank you very much.